दो फेर का वक्त है और फास्ट बार मैंने वीडियो बनाया तब यह ओज में पानी कम था लेकिन आज देखो ओज यह पूरा भरा हुआ है पानी से तो आज फिर एक बार हम यह हमारी जो बफेलो है वो पानी में आने के लिए आएगी तो उसका वीडियो में बना रहा हूँ ताकि इसमें उस दिन तो तेर सके उतना पानी नहीं था लेकिन आज फूरा परा है तो तेर सकेगी और हम देखेंगे कि उसको कैसा लगता है यह ओज के अंदर आने का रास्ता है और फिर आज तो ओज देखो यहां तक बड़ा हुआ है अभी समट की सिजन भी स्टार्ट हो गई यह तो उनको पानी में पैसे भी बहुत अच्छा लगता है और जब ऐसा माहूल मिलेगा तो और भी अच्छा लगेगा अच्छा लगता है और फिर सब आजाने के बाद यह इधर भी हमने दर्वाजा लगाया है ताकि उनको जब निकलना हो तब यह दर्वाजा खोल दे और अब यह दर्वाजा बर्त कर देंगे हम बनकादे दरोजा बनकादे अच्छा बनकादे पानी में एक्टम केसे मोज कर रही है देखो और मैंने आजा भई से बोचा कि आजा भई आप बता ओ की यह देखो, आजा भई और Bubble दोनों खड़े हैं कि भैसो को को हम पानी में नहलाते हैं, उनसे क्या फायधे हैं आजा भई बोल रहे हैं की नहीं, आप बोलो, मैं नहीं बोलूगा तो हमारे इसाब से पहला तो सबसे बड़ा फायदा है कि उसको चमडी का कोई भी रोग नहीं होता है और दूसरा की अभी समर का टाइम चल रहा है तो वो थोड़ी देर पानी में रहेगी तो उससे क्या है कि उनको ठंडक मिलेगी और उसके वज़े से दुद का प्रोडक्श का यूज कर सकेंगे ताकि हमारी जो जमीन है उसमें हम ज्यादा प्रोडक्शन ले सकेंगे और हमारी जमीन जो अभी हम ओर्गेनिक कॉंसेप्ट पे जा रहा है उनका हमें इसमें बेनिफिट रहेगा तो यह सारे पानी में नहलाने के फायदे है अजय अभी बरोबार है र अभी पानी में तेरना स्टाट हो गया है और यह देखने के लिए मेवा भाई भी आ गए देखो में आतूंचो करो अब यह जब पानी बरना है या निकालना है तो उसके लिए मेवा भाई का बहुत अच्छा साथ रहता है तो इधर उनको याद करना जरूरी है दोपेर की निंद लेके आ गए आप साइब देखो अभी सिर्फ बैसों के मुह ही दिख रहे है इसलिए ऐसा लगता है कि इसमें बहुत ही कम है लेकिन करीब 55-60-22 से अभी इसमें तेर रही है और ना रही है 55-60-22 अभी चाल कि अभी आ एक फच्पिजर दोप्राइब देखो ये फसुए वो बहुत ही अच्छी तरह से तेर सकते हैं क्योंकि उनको कहीं पर भी कैसे भी परिस्थिती में रहना पड़ता है तो कुद्रत ये सब को सिखा देते हैं और हमें भी फेरना सिखना चाहिए मुझे तो आता नहीं है लेकिन आप में से किसको आता है वो मुझे कॉमेंट में जरूर बताना और हमारे पास ऐसा दुसरा भी एक खौज है जो हमारी खजूर का फार्म है उदर है तो उसमें हम स्विम भी करते हैं तो अगर किसी को तेरना नहीं आता है और आता है और जिसको तेरना है या तेरना सिखना है उनके लिए भी हम कुछ व्यवस्ता कर सकेंगे तो आप मुझे कॉमेट करके जरूर बताना अब भैसों को बार निकाले का टाइम हो गया है और रजा भाई भी आ गया है और उदर मेवा भाई भी तैयार है चलो भाई खोलो दर्वाजा घ्टाइब जया खोलो दर्वाजां व्यवस्ताना अपनी शरीर की सब गंद की बोज में छोड़के आ गई सब मेंसे देखो और दोड़ रही है फ्रेस हो गई एक दम यह जो कोक्रिट है वो थोड़ा खर बचला किया हुआ है इसका बेनिफिट आप देख सकते हैं वरना जैसे ही निकलती एक तो पेर गीले होते और तुरंद ही गीर जाती लेकिन देखो एक दी गीर नहीं रही है और आराम से नीचे उतर सकती है तो यह मेरे पापा की दुरंद दिलसी की वज़े से हो सका है देखो और तो बहुत मजा रही है अंदर है उसको तो निकलना का नाम भी नहीं दे रही है बाकी सब दौर के चली गई कर दो